हलो नमस्कार, मैं शाननी साध्वान स्वागत करती हूँ आपका डीकेटी पर इमेल्स हमारी डेली वोक लाइफ का बहुत इंपोर्टन पार्ट है किसी को प्रोपोजल भीजना है, इमेल करें किसी को प्रोफेशनली करनेक करना है, तो इमेल करें इंटर्शिप के लिए अपलाई करना है, तो इमेल करें In business world, verbal commitment पे हम कोई बिलीव नहीं करता हमें सब को written चाहिए, वो भी इमेल्स पे बट क्या इमेल्स लिखना इतना easy है? हम लोग इमेल्स में इतनी छोड़ी छोड़ी गलतिया करते हैं जो हमें नहीं मालूम है, गलतिया हैं, बट वो आक्षियल में बहुत blunder होता है, जो professionals हमारा email रीट कर रहे होते हैं, वो हमें उन emails की थुरू जाज करते हैं, आपका email professional होना चाहिए और formal होना चाहिए, इसलिए email etiquettes are important सो आज मैं आपको कुछ टिप्स दोंगी, और बात करोंगी email etiquettes की Most important and first point is, आपका email address Imagine आपके पास कोई email आता है, और email ID होती है, kingsono23adurajgmail.com आप क्या email खोलेंगे? नहीं, ऐसे emails हमें लगता है, scam है, waste है सो जितने भी आपके email IDs होती हैं, they should be from your first or last name अगर first or last name available नहीं है, सो आप उसमें numbers add कर सकते हैं लेकिन kingsono kind of email IDs avoid करें, वो बिलकुल professional नहीं लगता है Second important point, the first line of email, that is two आप जन जन को email भेजना चाहते हैं, उनके email address आप two में लिखते हैं Suppose आपको किसी का reaction चाहिए, किसी का suggestion चाहिए, एक इंसान हो, दो हो, या तीन हो और उनका reaction, suggestion important है, तो उनके email address आप two में डालते हैं Next is CC, that is carbon copy आप CC में उनके email address चाहते हैं, जिनका आप लूप में रखना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि ऐसा conversation, email conversation चल रहा है उनके suggestions, reaction इतना matter नहीं करते हैं, बट वो अपना feedback दे सकते हैं The third point is BC, that is blind carbon copy यह बहुत important होता है, because BCC में जो होता है वो देख तो सकता है कि आपने two में और CC में किसको डाला है लेकिन जिनके email address two and CC में होते हैं वो कभी नहीं देख सकते थे BCC में किसका email address है जो BCC में होते हैं, वो react नहीं कर सकते, response नहीं दे सकते लेकिन वो सारा conversation पढ़ सकते हैं Next important point होता है, आपकी email का subject आपका email कोई open करेगा, पढ़ेगा या नहीं वो भी depend करता है आपके subject पे आपका subject हमेशा precise, briefed and short होना चाहिए It shouldn't be more than 10 letters आपका subject हमेशा 10 words से कम होना चाहिए या फिर 10 होना चाहिए उससे जादा नहीं subject के बाद आता है greeting greeting अगर formal हो तो आप लिखते हैं dear dear अगर आपका नाम मालूम है और सवने मालूम है dear miss asmita sing और dear miss asmita अगर कोई mail है तो dear mr. शानू और mr. शानू से अगर आपको उनका सिर्फ नहीं मालूम है तो dear miss asmita और dear mr. शानू अगर वह आपकी कोई close कली है तो आप लिख सकते हाई asmita greetings के बाद आता introduction अगर आप किसी को पहली बार email लिख रहे हैं तो आपका introduction paragraph short होना चाहिए precise होना चाहिए clear होना चाहिए सिर्फ दो sentence होने चाहिए उससे जादा नहीं उसमें बताईए आप कौन है और आप email क्यों लिख रहे हैं introduction paragraph के बाद आता आपका body paragraph body paragraph में आप लिखते हैं explain करते हैं कि आपने email क्यों लिखा है उसको जादा stretch मत करिए बहुत लेंदी मत बनाएं आप चेक करिए आपकी grammar उसमें ठीक है या नहीं है आपकी language ठीक है या नहीं है जब भी आप किसी को emails लिखते हैं तो make sure करिए कि जादा flashy colors यूज नहीं कर रहे हैं emojis यूज नहीं करें obvious है आप WhatsApp messages तो लिख नहीं रहे हैं बहुत दा exclamation marks यूज नहीं कर रहे हैं उससे बहुत दा रूट लगता है लास्ट आता है end of the email end of the email में आप थैंक करते हैं उसको जिसको आप email लिख रहे हैं और लिखते हैं sincerely yours और your sincerely और yours truly उसके नीचे आप अपना नाम अपना email ID अपनी company का नाम अपना contact details and information लिखते हैं ऐसे आप एक अच्छा सा email format ready करते हैं और इससे आपका email बहुत ज़्यादा professional लगता है so I hope इन सारी tips से आपको पता चलोगा वह फिर छोड़ी छोड़ी चीजी जो पहले ना पता हूँ और इसके थुरू आप ज़्यादा बेटर email लिख पाए बट हां make sure before sending the email आप उसको एक last time check करें check करें जो attachment आप उसमें डालना चाहते थे attach करना चाहते थे वो है यह नहीं है आपने कोई grammar mistake तो नहीं करी है यह कोई important point miss तो नहीं करा है if you have any question write down in comment section I will try to answer it thank you